नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Knowledge Vaani यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम 50 बहुत ही महत्वपूर्ण BIOLOGY के क्वेश्चन देखने वाले हैं, यानी कि आज की इस वीडियो में हम 50 महत्वपूर्ण प्रश्न जानेंगे जो कि जीव विज्ञान से रिलेटेड होंगे। ये ये प्रश्न जो है कहीं ना कहीं एग्जाम में आपके पूछे जा चुके हैं और ये आपके हर प्रकार के एग्जाम जैसे GROUP-C, SSC आदि में जो है आपके लिए हेल्पफुल होंगे। तो आप जो है वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबाइएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर आज की ये वीडियो। सबसे पहला क्वेश्चन है आपके सामने कि रेशम कीट पालन जो है ये क्या कहलाता है। दोस्तों रेशम कीट पालन जो होता है इसको हम कहते हैं सेरीकल्चर। तो सेरीकल्चर में जो है रेशम कीट का पालन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वसा में घुलनशील विटामिन कौन से हैं, यानी कि ऐसे विटामिन का नाम बताना है जो कि वसा में घुलनशील होते हैं। तो दोस्तों इनका नाम है विटामिन के ई डी ए। तो दोस्तों इसको याद रखने की शॉर्टकट ट्रिक रहेगी कीड़ा। तो कीड़ा से आप याद रखिएगा के ई डी ए। तो जो ये चार हैं ये वसा में घुलनशील विटामिन है। तो vitamin K, vitamin E, vitamin D और विटामिन ए, ये चारों ही जो हैं वसा में घुलनशील विटामिन होते हैं। और जो बाकी बचते हैं विटामिन बी और सी, ये जल में घुलनशील विटामिन होते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है एंथ्रोपोलॉजी का जो है संबंध किससे है। तो दोस्तों एंथ्रोपोलॉजी जो होता है इसका संबंध मानव प्रजाति के अध्ययन से होता है। तो यानी कि जो मानव प्रजाति होती है इसका जो अध्ययन होता है, यानी कि जो इसकी स्टडी होती है उसको एंथ्रोपोलॉजी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है कि शरीर में विटामिन ए का भंडारण जो होता है ये कहाँ पर होता है, यानी कि जो शरीर में विटामिन ए है ये कहाँ पर स्टोर होता है। तो इसका सही आंसर है यकृत। तो लीवर जो होता है यानी कि यकृत जो होता है उसमें जो है विटामिन ए भंडारित होता है, स्टोर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्तदाब जो होता है यानी कि जो ब्लड प्रेशर होता है इसका मापन किससे किया जाता है। तो रक्तदाब का मापन जो है वो किया जाता है स्फिग्नोमैनोमीटर। तो स्फिग्नोमैनोमीटर जो होता है इससे रक्तदाब यानी कि ब्लड प्रेशर का मापन किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अश्रु यानी कि जो आंसू होते हैं, टीयर्स होते हैं, इसका जो श्रावण है वो किस ग्रंथि से होता है ये बताना है। तो दोस्तों इसका श्रावण जो है ये होता है लेकाइमल ग्रंथि। तो लेकाइमल ग्रंथि जो होती है इससे अश्रु का श्रावण होता है, अश्रु यहीं से बहते हैं। अगला है कि रतौंधी का कारण है। तो रतौंधी किस कारण होता है ये बताना है। तो रोडोप्सिन की कमी हो जाती है उसके कारण जो ये रतौंधी होता है ये हो जाता है। और दोस्तों ये जो है विटामिन ए की कमी से होता है। तो रोडोप्सिन की कमी हो जाती है और विटामिन ए की भी, इसके कारण जो है रतौंधी हो जाता है। अगला है मोतियाबिंद में नेत्र लेंस हो जाता है कैसा। तो जो मोतियाबिंद होता है उसमें नेत्र लेंस जो होता है, आंख का जो लेंस होता है वो कैसा हो जाता है ये बताना है। तो मोतियाबिंद में जो नेत्र का लेंस होता है वह अपारदर्शी हो जाता है, यानी कि उसके आर पार नहीं दिखाई देता है। अगला क्वेश्चन है हैजा यानी कि कोलेरा, ये जो है किस जीवाणु से होता है। तो हैजा जो होता है दोस्तों ये विब्रियो कोलेरी नामक जीवाणु से होता है, ये जीवाणु जनित रोग है। अगला क्वेश्चन है रक्त स्राव रोधी विटामिन है, यानी कि जो रक्त का बहना होता है उसको रक्त स्राव कहते हैं, इसको रोकता है कौन सा विटामिन है उसका नाम बताना है। तो ये विटामिन है दोस्तों विटामिन के। तो विटामिन के जो है ये रक्त के स्रावण को रोकता है, यानी कि रक्त के बहने को रोकता है। अगर विटामिन के की कमी है तो शरीर में जो रक्त का बहना है वह नहीं रुकता है। तो विटामिन के बहुत जरूरी होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर दुग्ध में शर्करा है, तो जो दूध होता है उसमें शर्करा का नाम बताना है। तो दूध में जो शर्करा होती है उसका नाम होता है दोस्तों लैक्टोज, लैक्टोज होता है दूध में। अगला क्वेश्चन है एंजाइम मुख्यतः होते हैं, जो एंजाइम होते हैं दोस्तों ये क्या होते हैं, इनका नाम बताना है। तो एंजाइम जो होते हैं दोस्तों मुख्यतः ये प्रोटीन होते हैं, इन प्रोटीन को ही एंजाइम कहा जाता है। अगला है विटामिन बी वन की कमी से होता है, तो जो विटामिन बी वन है इसकी कमी से कौन सा रोग होता है ये बताना है। तो विटामिन बी वन की कमी से बेरी बेरी रोग होता है, आप सभी परिचित होंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो विटामिन बी वन की कमी से बेरी बेरी रोग होता है। अगला है कि पीलिया से शरीर का प्रभावित अंग कौन सा है। तो जो पीलिया होता है तो शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है ये बताना है। तो पीलिया से शरीर का जो अंग प्रभावित होता है उसका नाम है यकृत यानी कि लीवर। नेक्स्ट क्वेश्चन है विषाणु की जो खोज है अठारह सौ बयानवे में हुई थी और ये तंबाकू में सर्वप्रथम पाया गया था। तो विषाणु की खोज जो अठारह अठारह सौ बयानवे में तंबाकू में की गई थी वह किसके द्वारा की गई थी ये बताना है। तो ये खोज की थी दोस्तों इवानोव्स्की। तो इवानोव्स्की जो थे इन्होंने विषाणु की खोज अठारह सौ बयानवे में तंबाकू में की थी। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अगला देखते हैं, नेक्स्ट है यहाँ पर आरबीसी यानी कि रेड ब्लड सेल्स यानी कि लाल रक्त कणिकाएं, इनका जो निर्माण है वो होता है कहाँ पर ये बताना है। तो जो लाल रक्त कणिकाएं होती हैं इसका निर्माण अस्थि मज्जा में होता है, तो इंपॉर्टेंट है, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है जुकाम, जिसको हम इंग्लिश में कॉमन कोल्ड कहते हैं, ये किसके संक्रमण से होता है ये बताना है। तो जुकाम जो होता है दोस्तों ये वायरल संक्रमण से होता है, जब वायरल होता है कोई वायरस से ये आता है। अगला है पित्त यानी कि बाइल जो होता है ये जमा होता है कहाँ पर, तो पित्त जो होता है दोस्तों ये पित्ताशय में जमा होता है। अगला है लीची का खाने योग्य जो भाग होता है उसको क्या कहते हैं, उसका नाम बताना है। लीची का खाने योग्य भाग जो होता है उसको कहते हैं एरिल। तो एरिल जो होता है लीची का खाने योग्य भाग होता है। नेक्स्ट है शैवाल, जो शैवाल होते हैं इनका जो अध्ययन होता है, इनकी स्टडी जो होती है इसको क्या कहते हैं, तो शैवालों का जो अध्ययन होता है दोस्तों इनको कहते हैं फाइकोलॉजी। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर होम्योपैथी चिकित्सा के जो जनक हैं उनका नाम बताना है। तो होम्योपैथी चिकित्सा के जो जनक हैं उनका नाम है हैनीमैन। तो जर्मनी के हैं ये, तो जर्मनी के हैनीमैन जो हैं होम्योपैथी चिकित्सा के जनक हैं। अगला क्वेश्चन है संसार का सबसे तेज दौड़ने वाला प्राणी कौन सा है, उनका नाम बताना है। तो संसार का जो सबसे तेज दौड़ता है प्राणी उसका नाम है चीता, आप सभी जानते होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है मनुष्य के हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं ये बताना है। तो जो मनुष्य का हृदय होता है यानी कि जो हार्ट होता है उसमें चार कोष्ठ होते हैं, तो इसका आंसर रहेगा चार। अगला है यीस्ट जो होता है इसका प्रयोग कहाँ पर किया जाता है, तो दोस्तों जो यीस्ट होता है इसका प्रयोग डबल रोटी बनाने में किया जाता है। तो यीस्ट जो है डबल रोटी बनाने में प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है जीवाश्म की जो आयु है उसका अगर हमें पता लगाना है तो कैसे लगाया जाएगा, तो जीवाश्म की आयु का पता कार्बन 14 समस्थानिक से लगाया जाता है और इस मेथड को रेडियो कार्बन डेटिंग कहते हैं। तो कार्बन 14 समस्थानिक से जीवाश्म की आयु का पता लगाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर। नेक्स्ट है सबसे बड़ा पक्षी कौन सा होता है, तो आप सभी जानते होंगे सबसे बड़ा पक्षी जो है शतुरमुर्ग है, जिसको इंग्लिश में ऑस्ट्रिच कहते हैं, और इसका अंडा भी जो होता है सबसे बड़ा होता है और इसकी जो कोशिका है जो है वो सबसे बड़ी होती है शतुरमुर्ग के अंडे की। अगला है कि सर्वदाता यानी कि यूनिवर्सल डोनर जो है ये किस रुधिर वर्ग यानी कि ब्लड ग्रुप के व्यक्ति को कैसे कहते हैं, तो जो यूनिवर्सल डोनर है वह ओ ब्लड ग्रुप जिनका होता है उनको कहते हैं, यानी कि जो ओ वर्ग के लोग होते हैं ये सबको जो है अपना जो ब्लड है वो डोनेट कर सकते हैं, यानी कि सर्वदाता हैं। जबकि जो सर्वग्राही होते हैं यानी कि जो यूनिवर्सल एक्सेप्टर होते हैं वे ए बी ग्रुप से होते हैं। तो जिनका ए बी ग्रुप होता है वे यूनिवर्सल एक्सेप्टर यानी कि वो किसी का भी जो है रक्त ले सकते हैं, जबकि यूनिवर्सल डोनर यानी किसी को भी जो रक्त दे सकते हैं वो होते हैं ओ वर्ग। अगला है सर्वग्राही यानी कि यूनिवर्सल एक्सेप्टर या रिसिपेंट रुधिर वर्ग किसका है, इसको हम डिस्कस कर चुके हैं, इसका आंसर है ए बी वर्ग। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रेगिस्तानों में पाई जाने वाली वनस्पति को क्या कहते हैं? तो रेगिस्तान में जो वनस्पति पाई जाती है उसको कहते हैं जीरोफाइट्स। तो जीरोफाइट जो है रेगिस्तान में पाई जाने वाली वनस्पति को कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि ओजोन पर जो है हमें किससे संरक्षण प्रदान करती है? तो ओजोन परत किससे हमें रक्षा करती है आप सभी जानते होंगे। तो जो ओजोन है ये दोस्तों ये पराबैंगनी विकिरण से हमारी जो है रक्षा करती है। और जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, जो ग्रीन हाउस गैसेस होती हैं जैसे कार्बन डाइऑक्साइड और ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन मीथेन, इससे जो है ये जो ओजोन परत है जो समताप मंडल में पाई जाती है ये जो है इसमें क्षति हो रही है, इसमें छेद हो रहे हैं, जिसके कारण पराबैंगनी विकिरणें जो हैं ज़्यादातर पृथ्वी पर आ रही हैं, जिससे कैंसर जैसी बीमारियां हो रही हैं। तो ये जो है ओजोन पर जो है समताप मंडल में पाई जाती है और ये जो है हमारा रक्षण करती है किससे, पराबैंगनी विकिरण से हमें बचाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो मिनी माता रोग होता है ये शरीर में किसकी अधिकता के हो जाने से हो जाता है? तो मिनी माता जो रोग है ये शरीर में पारा यानी कि मरकरी जिसका प्रतीक होता है एच जी, इसके कारण, इसकी अधिकता के कारण होता है, तो याद रखिएगा। अगला है कुनेन नामक जो है एक मलेरिया की दवा है, ये किस पौधे से प्राप्त की जाती है? तो कुनेन नामक जो मलेरिया की दवा है ये प्राप्त की जाती है सिनकोना नामक पौधे से, तो इसका सही आंसर रहेगा सिनकोना। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, प्रकाश संश्लेषण की जो क्रिया है उसमें CO2 और H2O यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड और जो आपका जल है ये क्रमशः होता है, तो कहाँ पर होता है ये बताना है। तो जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है इसमें जो CO2 है उसका तो होता है दोस्तों अपचयन, और जो H2O होता है उसमें होता है ऑक्सीकरण। तो CO2 का अपचयन और H2O यानी कि जल का ऑक्सीकरण होता है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अगला है कि वनस्पतियों के सड़ने से कौन सी गैस निकलती है? तो जो वनस्पतियां होती हैं जब सड़ती हैं तो उनकी उनसे सड़ने से कौन सी गैस निकलती है ये बताना है। तो उनके सड़ने से निकलती है दोस्तों मीथेन गैस यानी कि सी एच फोर जिसका परमाणु प्रतीक है। तो मीथेन यानी कि सी एच फोर जो है ये वनस्पतियों के सड़ने से निकलती है गैस। अगला है प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता कौन से हैं? तो फर्स्ट कंज्यूमर बताना है। तो प्रथम श्रेणी के जो उपभोक्ता होते हैं ये होते हैं दोस्तों ये गाय, बकरी, हिरण, खरगोश, ये सभी जो होते हैं ये प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता होते हैं जो कि शाकाहारी होते हैं और जो घास खाते हैं। गाय, बकरी, हिरण, खरगोश ये सभी जो हैं प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता हैं। अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला है रक्त स्कंदन में कौन सा विटामिन क्रियाशील होता है? तो जो रक्त होता है उसका स्कंदन करने में जो है कौन सा विटामिन क्रियाशील होता है ये बताना है। तो रक्त स्कंदन में जो विटामिन क्रियाशील है वो विटामिन के है, यानी कि वही रक्त को रोकना बहने से, तो ये विटामिन के ही करता है। अगला है सांस द्वारा बाहर निकाली गई जो वायु होती है उसमें कितनी ऑक्सीजन होती है ये बताना है। तो जो सांस द्वारा हम बाहर वायु निकालते हैं वो जो है उसकी उसमें ऑक्सीजन की मात्रा सत्तर, सत्रह परसेंट होती है। तो सत्रह परसेंट जो है उसमें ऑक्सीजन होती है जो सांस द्वारा हम बाहर निकाली, निकालते हैं वायु। अगला है लाइकेन एक मिश्रित जीव है जो किसके बने होते हैं ये बताना है। तो लाइकेन जो होते हैं ये मिश्रित जीव हैं, ये बने होते हैं कवक और शैवालों से। तो कवक और शैवालों के मिश्रण से बनते हैं, ये लाइकेन होते हैं। अगला है सजीव और निर्जीव के बीच की कड़ी कौन सी है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो जो सजीव होते हैं यानी कि लिविंग होते हैं और निर्जीव यानी कि नॉन लिविंग होते हैं, इनके बीच की जो कड़ी होती है दोस्तों ये होती है वायरस यानी कि विषाणु। विषाणु को हम सजीव और निर्जीव के बीच की कड़ी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, संतृप्त वसा के लगातार सेवन से कौन सा रोग होता है? तो अगर हम संतृप्त वसा का लगातार सेवन करते हैं तो कौन सा रोग हो जाता है? तो लगातार सेवन करने से होता है दोस्तों एथीरोस्क्लेरोसिस। तो एथीरोस्क्लेरोसिस जो है संतृप्त वसा के लगातार सेवन करने से उत्पन्न रोग है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आरबीसी की संख्या किससे ज्ञात की जाती है? तो जो रेड ब्लड सेल्स होती हैं यानी कि लाल रुधिर कणिकाएं होती हैं, इनकी संख्या अगर हमें काउंट करनी है तो किससे करते हैं ये बताना है। तो दोस्तों इस उपकरण का नाम होता है हीमोसाइटोमीटर। तो हीमोसाइटोमीटर से आरबीसी की संख्या ज्ञात की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आरबीसी जो होता है इसका जीवन काल कितना होता है, इनकी टाइम पीरियड जो है लाइफ टाइम कितना है। तो आरबीसी का जो जीवन काल है दोस्तों ये होता है 120 दिन, इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो आरबीसी का जीवन काल यानी कि लाल रुधिर कणिका का जो जीवन काल है वो 120 दिन होता है। नेक्स्ट है रेसेरेपिन नामक रक्तचाप यानी औषधि जो है किस पौधे से प्राप्त की जाती है? जो रेसेप्रिन नामक रक्तचाप की औषधि है ये किस पौधे से प्राप्त की जाती है ये बताना है। तो ये प्राप्त की जाती है दोस्तों राउल्फिया सर्पेंटाइन। तो राउल्फिया सर्पेंटाइन नामक पौधे से ये प्राप्त की जाती है रेसेप्रिन नामक जो रक्तचाप औषधि है। अगला क्वेश्चन है मनुष्य में जीवाणुओं से होने वाले रोग कौन से हैं? तो मनुष्य में जो मुख्य रोग हैं जीवाणुओं से होते हैं जो वे हैं टीबी, हैजा, टिटनेस और प्लेग। इन चारों को याद रखिएगा, टीबी, हैजा, टिटनेस, प्लेग जो है जीवाणुओं द्वारा जनित रोग हैं। अगला क्वेश्चन है कि मनुष्य में विषाणु द्वारा जनित यानी विषाणुजन्य जो रोग हैं वे कौन से हैं मुख्य? तो ये मुख्य जो रोग हैं ये दोस्तों पोलियो, रेबीज, एड्स और चेचक। पोलियो, रेबीज, एड्स और चेचक जो हैं ये मुख्यतः विषाणु जनित रोग हैं जो मेन हैं, इनको याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है कि मनुष्य में फफूंद जनित रोग कौन से हैं, यानी फंगस से जो रोग होने वाले हैं वो कौन से रोग होते हैं? तो फंगस से होते हैं दोस्तों दाद यानी कि रिंगवॉर्म, खाज होती है, स्केबीज और गंजापन यानी कि बाल्डनेस। तो दाद, खाज और गंजापन जो है ये फफूंद जनित योग रोग हैं यानी कि फंगस के द्वारा होते हैं। अगला क्वेश्चन है मानव में संतान के लिंग का निर्धारण जो होता है वह कैसे होता है? तो मानव में संतान का जो लिंग का निर्धारण है यानी कि वह मेल होगा या फीमेल होगा, इसका निर्धारण दोस्तों पिता के लिंग गुणसूत्रों से होता है। तो याद रखिएगा पिता के लिंग गुणसूत्र जो होते हैं यही डिसाइड करते हैं कि मानव की जो संतान है वह मेल होगी या फीमेल होगी। अगला है शरीर में जल की कमी से क्या होता है? तो आप सभी जानते हैं शरीर में अगर जल की कमी हो जाएगी तो डिहाइड्रेट हो जाएगा यानी कि डिहाइड्रेशन हो जाता है, जिसको हिंदी में निर्जलीकरण कहते हैं। अगला है आनुवंशिक विज्ञान के पिता किसे माना जाता है? इंपॉर्टेंट है। तो आनुवंशिक विज्ञान के पिता जो है यह माना जाता है दोस्तों ग्रेगर जॉन मेंडल को। तो ग्रेगर जॉन मेंडल जो हैं इनको आनुवंशिक विज्ञान का पिता कहा जाता है। अगला है और लास्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर की जो सबसे छोटी कोशिका है यह कौन सी होती है, ये बताना है। तो मानव शरीर की जो सबसे छोटी कोशिका है यह माइक्रोप्लाज्मा होती है, इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद रखिएगा। तो मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका जो है ये माइक्रोप्लाज्मा है। तो दोस्तों ये थे 50 बहुत ही महत्वपूर्ण BIOLOGY से रिलेटेड क्वेश्चन। और दोस्तों आगे भी हम आपको जो है BIOLOGY से रिलेटेड इसी प्रकार के क्वेश्चन जो है एमसीक्यू की फॉर्म में और वन लाइनर की फॉर्म में दोनों में प्रोवाइड करने करते रहेंगे। आप जो है चैनल के साथ बने रहें, सपोर्ट करते रहें और इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। और दोस्तों हमारे चैनल Knowledge Vaani को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा। अब मिलेंगे दोस्तों हम अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।